बैठन थाना कोतवाली पुलिस को बड़ी सपलता मिली है नानियागर डकैती कांड का फरार एक इनामी आरोपी गिरफतार सिंगरॉली पुलिस सदीश्यक दीपक शुकला के निर्देश अनुसार बैठन थाना कोतवाली टी आई मनेश दिर्पाटी के नेतरतों में गोबा के नानियागर में हुई डकैती में फरार चल रहे आरोपी को गिरफतार करने में कोतवाली पुलिस टीम को बड़ी सपलता मिली है पुलिस अधिशक ने फरार आरोपी के गिरफतारी के लिए 7000 का इनाम गोशित कर रखा था बताया जा रहा है प्रातिकुंच बिहारी गुर्तिया ने 19 माई 2007 को कोतवाली थाना में FIR दर्ष्ट कराया था नौ अग्यात व्यक्ती जो हतियारों से लेस थे घर में गुशकर उसके और उसके भाई के घर से 52,000 रुपे नगदी लाखो रुपे के सोनी चांदी के जेवर डकैती डाल कर ले गए थे जिसने थाना बैठक कोतवाली पुलिस ने आरोपियों के खिलास मामला दर्ष कर नामजत 9 आरोपियों में कुछ आरोपियों को कोतवाली पुलिस ने मौके पर ग्रफतार कर लिया